नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube चैनल पे। भर्ती के लिए योग्यता और मानदंड तय करने का हाई कोर्ट नहीं दे सकता निर्देश। ये एक बहुत बड़ी खबर है और उन सभी अभ्यर्थी जो तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी ये खबर बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हम लोगों को ये लगता है कि कोई भी चीज़ होगी उसको हम कोर्ट में चैलेंज कर लेंगे, या फिर अगर कोई कोर्ट में चैलेंज कर देता है तो हम पहले ही हताश हो जाते हैं चीज़ों को लेकर। तो उनके लिए ये जानकारी जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये देखिए उत्तर प्रदेश और यहाँ पर भर्तियों का कोर्ट जाना एक आम बात है। तो आप लोगों को दिल दिमाग से एकदम दृढ़ संकल्पित होके इस एग्ज़ाम को देना होता है और उसके बाद इंतज़ार करना होता है, क्योंकि चीज़ें बहुत लंबी खींचती हैं। तो क्या खबर है, पहले फटाफट उसको पढ़ लेते हैं, उस पर बात करेंगे। तो खनन अधिकारी और खनन निरीक्षक के पदों पर भर्ती का मामला आया है। क्या मामला आया, फटाफट देखते हैं। तो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि भर्ती के लिए मानदंड तय करने के लिए हाई कोर्ट निर्देश नहीं दे सकती जब तक कि उसमें कोई विसंगति ना हो। कोर्ट ने कहा कि योग्यता का निर्धारण और सेवा की अन्य शर्तें नीति से संबंधित हैं और राज्य के विशेष विवेक और अधिकार क्षेत्र के भीतर हैं। न्यायालय का यह कहना यह काम नहीं है कि वो भर्तियों के लिए योग्यता व मानदंड संबंधी निर्देश सरकार को दे। यह आदेश न्यायमूर्ति मंजू रानी चौहान ने आलोक शुक्ल एवं अन्य के याचिका को निस्तारित करते हुए कहा। कोर्ट ने कहा कि किसी भी पद पर चयन और नियुक्ति विज्ञापन की शर्तों और भर्ती नियमों के अनुसार सख्ती से की जानी चाहिए। मामले में याची आलोक शुक्ल व अन्य द्वारा उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के विज्ञापन को चुनौती दी गई थी, जिसमें खनन अधिकारी के 16 पद और खनन निरीक्षक के 36 पदों के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए थे। इसके लिए जो योग्यता निर्धारित की गई थी उसमें खनन अधिकारी पद के लिए एक वर्ष के अनुभव के साथ खनन इंजीनियरिंग की डिग्री या डिप्लोमा और खनन निरीक्षक के पद के लिए खनन इंजीनियरिंग में एक वर्ष का डिप्लोमा पास होना अनिवार्य था। याचियों की ओर से तर्क दिया गया कि दूसरे राज्यों में खनन अधिकारी पद पर चयन के लिए भूमि विज्ञान स्नातकोत्तर उपाधि और खनन निरीक्षक पद के लिए बीएससी भूमि विज्ञान की योग्यता को भी जो है माना गया है। <clears throat> याचियों की ओर से तर्क दिया गया कि उत्तर प्रदेश भूविज्ञान और खनन सेवा नियम उन्नीस सौ तिरासी में समय समय पर संशोधन किया गया, लेकिन योग्यता में कोई बदलाव नहीं किया गया। इस वजह से वे इसमें शामिल नहीं हो सकते हैं, जबकि उनके पास योग्यता अधिक है। तो साफ-साफ देखिए इसमें कह दिया गया है कि कोर्ट कुछ भी निर्धारित नहीं कर सकती। आप लोगों को, क्योंकि आप लोग तैयारी करने वाले लोग हैं, आप लोगों ने जो पॉलिटी होती है उसको अगर ध्यान से पढ़ा हो तो आप हाई कोर्ट और जो सरकार होती है उनकी अधिकारों को आपने ज़रूर पढ़ा होगा और आपको पता है कि जो कोर्ट होता है वो नियम पे चलता है। जो नियम बने हुए हैं उसमें अगर कोई गड़बड़ी पाई जाती है तो कोर्ट सिर्फ उसमें अपनी बात को रख सकता है। एग्जाम्पल के लिए अगर हम बात लेते हैं कि मान लीजिए कोर्ट कहती है कि आठ पास, माफ़ करिएगा, सरकार कहती है या उसका नोटिफिकेशन कहता है कि आठवीं पास वाले भी आईएएस बन सकते हैं, अगर ये नोटिफिकेशन में लिखा है तो आप इसको कोर्ट में चैलेंज नहीं कर सकते, क्योंकि वो सरकार के द्वारा नियम बना दिया गया है। अगर नियम आठ पास को आईएएस बनने के लिए है तो कोर्ट उसमें हस्तक्षेप नहीं कर सकती। लेकिन अगर आठ पास वाला नियम है और गलती से कोई सात वाला जाके बन रहा है, या फिर आठ पास का उसके पास रिजल्ट नहीं है फिर भी वो बन रहा है, तो कोर्ट उसमें अपनी बात कर सकती है या अपना निर्देश दे सकती है कि ये गलत हो रहा है, नियम के विरुद्ध जा रहा है, विसंगति पाई गई है। तो नियम कभी भी कोर्ट नहीं बना सकता, कोर्ट नियम के अनुसार चलता है। नियम में गड़बड़ी पाई जाती है तो ही कोर्ट अपना आदेश दे सकता है। तो जितनी भर्तियां आती हैं उसमें आपने देखा होगा कि जो नोटिफिकेशन होता है ज़्यादातर उसको ही चैलेंज किया जाता है कि नोटिफिकेशन में ऐसा लिखा गया था, लेकिन सरकार या फिर जो भी आ, कमेटी है या जो भी आ, अधिकारी हैं उन्होंने यहाँ गड़बड़ी कर दी। कोई ये चैलेंज नहीं कर सकता कि जो आपका नोटिफिकेशन है वो ही गलत बना है। क्यों? क्योंकि सरकार अपने नियम के अनुसार नोटिफिकेशन बनाती है। नोटिफिकेशन में ही कुछ विसंगति रह जाए तो बात अलग होती है। तो आप लोग को ये जानकारी जानना बहुत ज़रूरी था, इसलिए वीडियो बनाना भी बहुत ज़रूरी था। इसी तरीके से जो टेक्निकल पॉइंट्स हैं हर चीज़ पर हम बात करते रहेंगे। तो फटाफट चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए और इस तरह की न्यूज़ पाने के लिए बेल आइकन ज़रूर दबाइए ताकि सबसे पहले न्यूज़ आप तक पहुँचे। Thank you and have a nice day.